जैस्रीकृष्ण भगवत गीता का पांचवा अध्याय कर्म योग कृष्ण भावना भावित कर्म इस पांचवे अध्याय में अर्जुन ने स्रीकृष्ण से पूछा कि पहले आप मुझे कर्म त्यागने के लिए कहते हैं और फिर भग्ति पूर्वक कर्म करने का आदेश देते हैं क्या आप अफ किर्पा करके निश्चित रूप से मुझे बताएंगे कि इन दोनों में से कौन अधिक लावप्रद है तब भगवान ने उतर दिया मुक्ति में लिए तो कर्म का परित्याग तथा भग्ति में कर्म दोनों ही उत्तम हैं किन्तु इन दोनों में से कर्म के परित्याग से भग्ति युक कर्म स्रेष्ठ है जो पुरुस ना तो कर्म फलों से घ्रीना करता है और ना कर्म फल की इक्षा करता है वो नित्य सन्यासी जाना जाता है हे महाबाहु अरजुन ऐसा मनुस्य समस्त द्वन्दों से रहित होकर भवबंधन को पार कर पूर्णत्या मुक्त हो जाता है जो यह जानता है कि विसलिसनात्मक अध्यन द्वारा प्राप्त अस्थान भक्ति द्वारा भी प्राप्त किया जा सकता है और इस तरह जो सांखी योग तथा भक्ती योग को एक समान देखता है वही वस्तों को यथा रूप में देखता है भक्ती में लगे बिना केवल समस्त कर्मों का परित्याक करने से कोई सुखी नहीं बन सकता परंतु भक्ती में लगा हुआ विचारवान व्यक्ती सीग्रे ही परमेस्वर को प्राप्त कर लेता है जो भक्ती भाव में कर्म करता है जो विसुध आत्मा है और अपने मन तथा इंद्रियों को वस में रखता है वह सबों को प्रिय होता है और सभी लोग उसे प्रिय होते हैं ऐसा व्यक्ति कर्म करता हुआ भी कभी नहीं बनता दिवे भावना मृत युक्त पुरुस देखते, सुनते, स्पर्स करते, सुंगते, खाते, चलते, फिरते, सोते तथा स्वास लेते हुए भी अपने अंतर में सदय वही जानता रहता है कि वास्ताव में वह कुछ भी नहीं करता बोलते, त्यागते, ग्रहन करते या आखें खोलते, बंद करते हुए भी वह यह जानता रहता है कि भातिक इंद्रियां अपने अपने विशायों में प्रवरीत है और वह इन सबसे प्रिधक है, जो व्यक्ति कर्म फलों को परमेश्वर को समर्पित करके आसक्ती रहित होकर अपना कर्म करता है, वह पाप कर्मों से उसी प्रकार अप्रवहावित रहता है, जिस प्रकार कमल पत्र जल से अस्प्रिस से रहता है, योगी जन आसक्ती रहित होकर सरीर मन बुद्धी तथा इंद्रियों के द्वारा भी केवल सुधी के लिए कर्म करते हैं निश्चल भक्त सुध सांति प्राप करता है क्योंकि वह समस्त कर्म फल मुझे अर्पित कर देता है किन्तु जो व्यक्ति भगवान से युक्त नहीं है और जो अपने स्रम का फल कामी है वह बंध जाता है जब देहधारी जीवात्मा अपनी प्रवीति को वस्मे कर लेता है और मन से समस्त कर्मों का परित्याक कर देता है तब वह नौ द्वारों वाले नगर यानि भौतिक सरीर में बिना कुछ किये कराय सुख पुर्वक रहता है सरीर रूपी नगर का स्वा वात्मा ना तो कर्म का स्रीजन करता है ना लोगों को कर्म करने के लिए प्रेरीत करता है ना ही कर्म फल की रचना करता है यह सब तो प्रकृति के गुणोद्वारा ही प्राप्त किया जाता है यह सब तो प्रकृति के गुणोद्वारा ही किया जाता है परमेश्वर ना तो किसी के पापों को गरहन करता है ना पुन्यों को किन्तु सारे देहधारे जीव उस अज्ञान के कारण मोह ग्रस्त रहते हैं जो उनके वास्तविक ग्यान का अच्छा दित किये रहता है . κिंतु जब um उस ग्यान से प्रभुद्ध होता है जिस से अविद्या का विनास होता है तो उसके ग्यान से सब कुछ उसी तरह प्रकट हो जाता है जैसे दीन में सूरे से सारी वस्त्मे प्रकासित हो जाती है जब मनुस्य की बुद्धी, मन, स्रधा तथा सर्ण सब कुछ भगवान में इस्थिर हो जाते हैं तभी वह पूर्ण ज्यान द्वारा समस्त कलमस से सुध होता है और मुक्ति के पत्फर अग्रसर होता है विनम्र साधु पुरुस अपने वास्तवी ज्यान के कारण एक विद्ध्वान तथा विनित व्रामन गाय, हाथी, कुट्टा तथा चंडाल को समान द्रिष्टी से देखते हैं जिनके मन एक कत्व तथा समता में इस्थित हैं, उन्होंने जन्म तथा मृत्व के बंधनों को पहले ही जीत लिया है वे ब्रह्म्ह के समान निर्दोस हैं और सदा ब्रह्म्ह में ही इस्थित रहते हैं जो ना तो प्रिये वस्तु को पाकर हरसित होता है और ना अप्रिये को पाकर विचलित जो इस्थिर बुद्धी है, जो मोह रहित और भगवत विद्या को जानने वाला है, वा पहले से ही ब्रह्म्य में इस्थित रहता है। ऐसा मुक्त पुरुस बहुतिक इंद्रेश सुख की और अक्रिष्ट नहीं होता। अपितु सदैव समाधी में रहकर अपने अंतर में आनंद का अनुभव करता है। इस प्रकार स्वरूप सिध्य व्यक्ति पर ब्रह्म्य में एकाग्रचित होने के कारण असीम सुख भोगता है। बुद्धिमान मनुष से दुख के कारणों में भाग नहीं लेता, जो कि भौतिक इंद्रियों के संसर्क से उत्पन होते हैं। हे कुंति पुत्र ऐसे भोगों का आधी तथा अंत होता है, अता चतुर व्यक्ति उनमें आनंद नहीं लेता। यदि इस सरीर को त्यागन के पुर्व, कोई मनुष से इंद्रियों के वेगों को सहन करने तथा इक्षा एवं क्रोध के वेग को रोकने में समर्थ होता है, तो वह इस संसार में सुखी रह सकता है। जो अंता करण में सुख का अनुभाव करता है, जो करमठ है और अंता करण में ही रमन करता है, तथ जिसका लक्ष अंतर मुखी होता है वह सच्चमुच पूर्ण योगी है वह पर ब्रह्म में मुक्ति पाता है और अन्तत गोत्वा ब्रह्म को प्राप्त होता है जो लोग संसर से उत्पन होने वाले द्वैत से परे हैं जिनके मन आत्म साथ छातकार में रत हैं जो समस्थ जीव यानि मुक्ति को प्राप्त होते हैं जो क्रोध तथा समस्त भौतिक इच्छाओं से रही थे जो स्वरूप सिध्ध आत्म सैयमी हैं और संसिध्धी के लिए निरंतर प्रयास करते हैं उनकी मुक्ति निकट भावी से में सुनिश्चित है समस्त इंद्रिये विश्यों को बाहर करके दिश्टी को भावों के मध्य में केंदरित करके प्राण तथा अपान वायू को नथुनों के भीतर रोक कर और इस तरह मन इंद्रियों तथा बुध्धी को वसमें करके जो मोक्छि को लक्ष बनाता है वह योगी इक्छा भे तथा क्रोध से रहीत हो जाता है जो निर समस्थ लोकों तथा देवताओं का परमेश्वर एवं समस्थ जीवों का उपकारी एवं हितैसी जान कर मेरे भावना मृत से पूर्ण पुरुस भौतिक दुखों से सांती लाव करता है। इस प्रकार स्रीमत भागवत गीता के पंचम मध्याय कर्म योग क्रिष्ण भावना मृत कर्म पूर्ण हुआ। जया स्रीक्रिष्ण।